नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel HPGK with Vicky में। I hope सब बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये जो प्रश्न होंगे ये आपके आगामी परीक्षा जैसे HP police, NT allied, HS सभी एग्जाम में ये प्रश्न हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे और आपके लिए और बढ़िया कंटेंट लेके आऊँ। तो बिना देरी के साथ हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको कुछ स्टेटमेंट बताई गई है और इसमें से आपको सही स्टेटमेंट बतानी है। तो सबसे पहले बताया गया है कि सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क सोलन जिले में है। जो आपका सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क जो है ये आपका सोलन जिले में स्थित नहीं है। जो आपका सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क जो है ये आपका सिरमौर जिले में स्थित है, जिसकी स्थापना जो हुई थी ये आपकी 2010 में हुई थी और जिसका कुल क्षेत्रफल तेईस पॉइंट अट्ठासी वर्ग किलोमीटर है और ये हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय पार्क है। तो हिमाचल प्रदेश में मुख्य पांच नेशनल पार्क स्थित हैं: Great Himalayan National Park, Indrakila National Park, Kheerganga National Park, Pin Valley National Park और सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क। ये सभी पांच नेशनल पार्क जो हैं ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट स्टेटमेंट बताई गई है कि शिमला हिल स्टेटस की संख्या चौबीस थी। जो आपके शिमला हिल स्टेटस की संख्या जो थी ये आपकी चौबीस नहीं थी, ये थी आपकी तीस। तो ये ये स्टेटमेंट भी आपकी गलत है। नेक्स्ट बताया गया है आपका कि लाहौल तथा भरमौर के बीच कुक्ती दर्रा है। जो आपका लाहौल तथा भरमौर के बीच जो है वो कुक्ती दर्रा है। ये आपकी स्टेटमेंट जो है ये आपकी सही है। जो आपकी लाहौल तथा भरमौर के बीच जो है कुक्ती दर्रा है, जो आपकी लाहौल तथा भरमौर को जो दर्रा जो आपस में जोड़ती हैं वो कौन कौन सी है? कालीचो दर्रा, कुक्ती दर्रा, शिफ्टिंग दर्रा, दुगती जोत, छोबू दर्रा। ये सभी दर्रे जो हैं ये आपकी लाहौल तथा भरमौर के बीच स्थित हैं और जो अन्य शिमला जिले में स्थित नहीं है। ये भी आपकी स्टेटमेंट जो है ये आपकी गलत है। तो इसमें से आपका आंसर जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास कि which of the following peak is in district Kinnaur of Himachal Pradesh. इसमें क्या बताया गया है कि हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में निम्नलिखित कौन सी चोटी है? जो आपकी हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिले में जो चोटी जो स्थित है वो आपकी पीशु है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी पीशु चोटी। जो आपकी पीशु चोटी जो है ये आपकी किन्नौर जिले में स्थित है। किन्नौर में और कौन कौन सी चोटियाँ स्थित है? तो रालदांग चोटी, पीशु चोटी, शिवकी चोटी, सुगु चोटी, शिला चोटी, ये सभी चोटियाँ जो हैं ये आपकी किन्नौर जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास की identify the correct tributary of Chenab river in Himachal Pradesh from the following. इसमें क्या बताया गया है कि निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी की सही सहायक नदी की पहचान कीजिए। जो आपकी चिनाब नदी की जो सहायक नदी जो है वो आपकी मियार नाला है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी मियार नाला। हिमाचल प्रदेश में मुख्य पांच नदियां बहती हैं, सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और यमुना। तो सतलुज की सहायक नदियां कौन कौन सी है? तो बसपा, स्पीति, ताइती, केशांग, मुलगांव, युला, बांगर, रूपी, बसपा, ये सभी सहायक नदियाँ जो हैं ये आपकी सतलुज की हैं। ब्यास की सहायक नदियाँ देखें तो ब्यास की कौन कौन सी सहायक नदियाँ हैं? पार्वती, मलाना, सोलंग, मनालसू, सोजल, फोजल, सरवरी, देहर, हंसा, तीर्थन, ये सभी जो हैं ये ब्यास की सहायक नदियां हैं। रावी की बात करें तो रावी का वैदिक नाम इरावती, पुरुषणी इरावती है और इसकी मुख्य सहायक नदी कौन कौन सी है? बेरा, सिउल, बुदिल, टुंडा, साहो, चिड़चिन नाला, ये सभी रावी की सहायक नदी हैं। फोर्थ आ जाता है आपका चिनाब नदी। तो चिनाब नदी की मुख्य सहायक नदियां दो हैं, चंद्रा और भागा। और यमुना की कौन कौन सी सहायक नदी है? गुरी, टोंस, जलाल, मारकंडा, आंध्रा, अस्कनी, बाटा, पब्बर, पटसारी, ये सभी जो हैं ये आपकी यमुना की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास की which of the following district are not arranged incorrectly descending order by population density as per census 2011 in Himachal Pradesh. इसमें क्या बताया गया है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित किन जिलों की जनसंख्या का घनत्व अवरोही क्रम में सही अवस्थित नहीं है? तो इसका अवस्थित है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी बिलासपुर, सोलन, कांगड़ा तथा सिरमौर। तो इसका बिलासपुर का जो जनसंख्या घनत्व जो है वो आपका तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर है। सोलन का कितना है? तो सोलन का आपका तीन सौ वर्ग किलोमीटर है। कांगड़ा का आपका दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है और शिमला का हो जाएगा आपका वन फिफ्टी नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास की हिमाचल प्रदेश के पुलिस प्रशासन के बारे में कौन सा निम्नलिखित सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी, राज्य की फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की की शिमला में स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास कि हिमाचल प्रदेश में सितंबर दो हज़ार बाईस तक बैंकों द्वारा कुल कृषि कर्ज देने में निम्नलिखित कौन सा सही है? तो ये हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ऑप्शन ए, ये बैंकों द्वारा दिए पूरे कर्ज का 80.69% है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मार्च सॉरी इसमें क्या बताया गया है कि वर्ष 2022 और 23 में हिमाचल प्रदेश के मुख्य क्षेत्र में अग्रणी विकास दर के प्रतिशत पर विचार कीजिए। तो ये है आपका 2.00%। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमालयन हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2021 और 22 में जिन फलों का क्षेत्र हेक्टेयर्स में घट गया उसकी पहचान निम्नलिखित में से कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित किस खिलाड़ी को वर्ष 2023 के लिए अर्जुन पुरस्कार के लिए मनोनीत किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। जो आपका हिमाचल प्रदेश में 2023 में अर्जुन पुरस्कार को जो मनोनीत किया गया था वो वो रितु नेगी को की गया था, तो इसमें ऑप्शन में नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में लाहौल स्पीति को मानवीय विकास की सहायता में कौन सा रैंक दिया गया है? यह दिया गया है आपका छठा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के, के निम्नलिखित किस स्थान पर गज जल जल विद्युत परियोजना स्थित है? तो यह है आपका ऑप्शन बी शाहपुर के निकट कांगड़ा जिले में है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित के जिले में माता मतनाली का मंदिर है, तो ये है आपका सिरमौर में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Sirmaur. Next question है दोस्तों कि लुकिंग बैक शीर्षक पुस्तक के हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित किस लेखक ने लिखा है? तो ये लिखा क्या आपका मेहर चंद महाजन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी। वीडियो के अंत में यही कहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू. जय हिंद, जय हिमाचल।